माँ jaya bachchan को लेकर ये क्या बोल पड़ी Shweta bachchan। jaya bachchan के लिए Shweta bachchan ने कही ऐसी बात जो सबको हैरान कर देगी। Shweta bachchan ने एक इंटरव्यू के दौरान कहा कि मेरी माँ किसी तानाशाही से कम नहीं, वो मुझे बहुत पीटती थी। Shweta bachchan ने अपनी ज़िंदगी से जुड़ी ये सच्ची घटना बताई अपनी बेटी नाव्या नवेली के पॉडकास्ट शो में। इस शो के दौरान अपने बचपन की बातें Shweta ने अपनी बेटी के साथ शेयर करते हुए कहा, मेरी माँ पढ़ाई और बाकी एक्टिविटीज़ के लिए बहुत सख्त थी और जब इनमें से कुछ चीज़ें नहीं होती तो उन्हें गुस्सा आता था। मेरी माँ थप्पड़ मारने के लिए हमेशा फ्री रहती थी और उनके पास थप्पड़ों की बरसात थी। Shweta bachchan ने कहा कि एक बार तो माँ तानाशाही की तरह घर में मुझ पर टूट पड़ी थी और मुझे बहुत पीटा था। इसी बीच jaya bachchan, जो खुद भी इस शो का हिस्सा थी, उन्होंने अपनी बेटी को टोकते हुए कहा कि हाँ, जितनी मार Shweta को पड़ी है उतनी abhishek को नहीं पड़ी है। बड़े बच्चे हमेशा ज़्यादा मार खाते हैं। jaya bachchan ने यह भी बताया कि आखिर वो Shweta bachchan को इतना क्यों मारती थी, क्यों Shweta के साथ तानाशाही की तरह व्यवहार करती थी। jaya bachchan का कहना था कि जब आप बच्चों की किसी सिचुएशन को संभाल नहीं सकते हो तो आपके अंदर फ्रस्ट्रेशन आता है और तभी आप मारते हो। हालांकि इन सब बातों के बीच amitabh ने दिल जीता, क्योंकि amitabh को लेकर Shweta bachchan ने कहा कि पिता कभी नहीं मारते थे, पिता को गुस्सा भी आता था तो बस कोने में खड़े होने का पनिशमेंट दे देते थे, वो मुझे बहुत पसंद आता था। कुछ इस तरीके से अब jaya bachchan के तानाशाही नेचर के बारे में उन्हीं के फैमिली मेंबर ने बात की है। अब तक तो media में ही jaya bachchan को खड़ूस कहा गया था, लेकिन अब घर से भी jaya bachchan की ऐसी बात सामने आई है और खुद jaya bachchan कह रही हैं कि वो अपनी फ्रस्ट्रेशन निकालने के लिए बच्चों को पीटा करती थी।